Hello engineers, Prabhat solution में आपका स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त प्रभात और हम हाजिर हैं इस video में एक नए टॉपिक के साथ। तो आइए देखते हैं टॉपिक क्या कहता है। तो हमारा आज का टॉपिक है biaxial loaded column. इस बार हमारा जो लोड है वो क्या है, EY और EX distance पे कहीं पे लग रहा है। मतलब ये आपका लोड है जो आपको ग्रीन कलर में स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है, ये लोड है। ये आपका एक्स एक्सिस से आपका कितना डिस्टेंस पे, EY distance पे और वाई एक्सिस से आपका EX distance पर है। इसी के बारे में हम जानेंगे कि इसका कैसे डिज़ाइन करना है, ये होता क्या है और इनके क्वेश्चंस को कैसे हमें सॉल्व करना है, वो सारी चीज़ों को। biaxial bending क्या होता है इसमें देखिए, ये जो लोड है ये क्या करेगा, बेंडिंग भी लगाएगा। क्यों? क्योंकि परपेंडिकुलर डिस्टेंस यहाँ पे आ ही रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे अपने पास जो बेंडिंग आएगा वो भी biaxial bending कहलाएगा। तो आइए देखते हैं biaxial bending क्या है। In this bending take about both axis. ये क्या है, हमें बोथ एक्सिस में अबाउट लेना पड़ता है, टेक करना पड़ता है। So two side will in tension and two side will in compression. मतलब दो साइड आपका क्या होगा, टेंशन होगा और इसके दो साइड आपके क्या होगा, कंप्रेशन होगा। So reinforcement required in all four sides. मतलब हमको रेनफोर्समेंट चारों साइड पे हमें रिक्वायर होता है। ये देखिए, ये एक आपका सेक्शन बना हुआ है, इसमें क्या है आपका नंबर ऑफ बार रखे हुए हैं। ये एक दो बार आपके एक्सिस के अगल बगल, ये दो बार आपके एक्सिस के अगल बगल है। ये जो आपका बार है, ये इसमें जो मोमेंट जनरेट होगा वो MX भी होगा और MY भी होगा। मतलब कि एक्स एक्सिस के अबाउट भी होगा मोमेंट जनरेट और वाई एक्सिस के अबाउट जनरेट होगा। IS code 456 has recommended the formula proposed by Bresler for the design of column subjected to biaxial bending. मतलब हम जो ये biaxial bending को जो हम सॉल्व करेंगे, डिराइव करेंगे, डिज़ाइन करेंगे, एनालिसिस करेंगे, वो किसके बेस पर रहेगा, ब्रेसलर फार्मूला के बेस पर है, जो कि IS 456 recommend करता है। अब यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट टर्म हमने यहाँ पे लिख के रखी है जो कि हमें पहले ही जानना ज़रूरी है। तो आइए इन पर हम चर्चा कर लेते हैं। MUX और MUY क्या है, तो moment about X axis and Y axis due to design load, ठीक है। फिर MUX1 और MUY1 क्या है, ये maximum uniaxial moment capacity for an axial load of PU bending about X and Y axis respectively. मतलब क्या है, मैक्सिमम यूनिएक्सियल मोमेंट है ये। इससे ज़्यादा अगर आपका मोमेंट अगर MUX और MUY आता है तो आपका जो सेक्शन है उसको रीडिज़ाइन की रिक्वायरमेंट होगी। PUZ भी यहाँ पे एक टर्म है जो यूज़ होता है, कंबाइंड axial load.
और स्मॉल p है यहाँ पे परसेंटेज ऑफ स्टील। सबसे पहले हम आते हैं IS code में। IS code में आना है आपको पेज नंबर 71। यहाँ पे लिखा है 39.6 आपका क्लॉज है, ठीक है। यहाँ पे आपको axial load and biaxial bending के बारे में पूरे डिज़ाइन टर्म दिए हुए हैं। हम आपको थ्योरी डिस्कस करके इस वीडियो में नहीं बताएंगे, इसलिए हम आपको IS code दिखा रहे हैं, आप वहाँ से थ्योरी को समझ सकते हैं। हमको न्यूमेरिकल कैसे सॉल्व करना उस बेस पे हम यहाँ पे बात करेंगे। तो सबसे पहले हमें क्या है, MUX दिया हुआ है और MUX1 हमें निकालना रहता है। MUY दिया होता है और हमें MUY1 हमें निकालना होता है। ऊपर में इसके पावर में आपका अल्फा n, ये आपका क्या है, कोफिशिएंट है biaxial bending के लिए। तो इनकी जो वैल्यू आती है वो आपका 1 से कम होना चाहिए या फिर 1 के बराबर हो सकता है। ये कंडीशन अगर आपका सेटिस्फाई होता है तो biaxial bending के लिए आपका ये डिज़ाइन फुलफिल होता है। इसके लिए हमें PUZ की ज़रूरत पड़ती है। PUZ क्या है, कंबाइन एक्सियल लोड है, ठीक है। इसका फॉर्मूला यहाँ पे जस्ट थोड़ा सा मॉडिफाइड किया हुआ है जो हमारा एक्सियल लोड का फॉर्मूला में 0.45 FCK मतलब 45% आपको FCK का लेना है into area of concrete plus 75% आपको FY का लेना है इंटू एरिया ऑफ स्टील, ठीक। और यहाँ पे क्या है, PU by PUZ की रेशियो दी हुई है, उस वैल्यू से हमें क्या कराना है, अल्फा n की वैल्यू हमें फाइंड आउट करना है। तो ये बोलता है PU upon PUZ equal to 0.2 से अगर 0.8 तक है तो value of alpha n vary linear from 1 से 2 तक की इसकी जो वैल्यू होगी वो लीनियर वेरी करेगा। For value less than 0.2, अगर 2 से 0.2 से अगर आपकी वैल्यू लेस देन है तो अल्फा n each 1, हमको क्या लेना है, 0.2 से अगर कम है तो अल्फा n की वैल्यू 1 ले लेना है। For value greater than 0.8, अगर आपकी वैल्यू अल्फा ये इन दोनों के रेशियो की जो वैल्यू आ रही है वो अगर 0.8 से ज़्यादा निकलती है तो अल्फा एन की वैल्यू डायरेक्ट आपको 2 ले लेना है। और इन दोनों के बीच में अगर वेरी करता है तो आपको इंटरपोलेट मेथड लगाना है और वहाँ से आपको अल्फा एन की वैल्यू फाइंड करना है, फिर यहाँ पे आपको रखना है। तो इस वीडियो में इसी के बारे में हम डिटेल से बात करेंगे। तो हमारा टॉपिक का नाम है design step for column subjected to axial load and biaxial bending. सबसे पहले आपको गिवन डेटा या फिर रिक्वायरमेंट रहेगा, क्या क्या आपको जो गिवन रहेगा या फिर जो रिक्वायरमेंट रहेगा। तो आपका फर्स्ट नंबर है कॉलम ईच टू डिजाइन, हमें किसके लिए करना है, एक्सियल लोड जो कि आपको PU चाहिए, moment about axis MUX, moment about YY axis MUY, grade of concrete, grade of steel. Then उसके बाद आपको लगेगा क्रॉस सेक्शन एरिया, अगर आपका रेक्टेंगुलर है तो B into D, अगर आपका सर्कुलर है तो pi by 4 into D square, square column है तो B into B या अगला स्टेप आपका आता है check minimum moment for minimum eccentricity. अगर आपको लेंथ दिया हुआ है तो आपको क्या है, इसेंट्रिसिटी चेक करना है। ई मिनिमम इक्वल टू आपको क्या लेना है, L by 500 plus B by 30 या फिर D by 30 या फिर आपको 20, इन दोनों की वैल्यू में जो बड़ी वैल्यू होगी वो आपकी ई मिनिमम की वैल्यू होगी। इसको आपको एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस दोनों के लिए अलग अलग निकालना है, इसलिए हम यहाँ पे बी या फिर डी को पहले ही यहाँ पे लिख दिए हैं। तो मिनिमम मोमेंट भी आपको चेक कर लेना है, PU into L minimum जो आपको लेंथ दिया रहेगा तो MU minimum आएगा, तो MUX and MUY should not be less than MU minimum. अब आपका EX कैसे निकालेंगे, MUX जो हमारे पास दिया है क्वेश्चन में बाई PU कर देंगे, और EY कैसे निकालेंगे, MUY by में PU कर देंगे, तो हमें EX और EY की वैल्यू मिल जाएगी। Both EX and EY are greater than EX minimum and EY minimum respectively. मतलब क्या है, EX और EY की वैल्यू हमेशा ग्रेटर होनी चाहिए EX minimum और EY minimum से। ये जो हमारे यहाँ पे EX minimum निकलेगा और EY minimum निकलेगा। अब देखिए यहाँ से आपको डिज़ाइन करने के लिए दो अलग अलग मेथड है। पहला आपका क्या है, या आप जितना आपको मोमेंट दिया है आप उसका रिजल्टेंट निकालिए, या फिर सेकंड आप कर सकते हैं वहाँ से आप डायरेक्ट अडॉप्ट करिए परसेंटेज ऑफ रेनफोर्समेंट। तो हम पहले फर्स्ट और सेकंड को अलग अलग देखते हैं। तो सबसे पहले आपको ई मिनिमम चेक करने के बाद इक्विवेलेंट मोमेंट आपको निकालना है। इसके लिए आपका फॉर्मूला है MU equal to 1.15 under root MUX का स्क्वायर प्लस MUY का स्क्वायर। अब आपका निकलेगा अगला स्टेप में नॉन डायमेंशनल पैरामीटर, मतलब PU by FCK into B into D, यानी MU by FCK into B into D square. अब आपको निकालना पड़ेगा रेनफोर्समेंट। रेनफोर्समेंट में आपका क्या होगा, ग्रेड ऑफ स्टील लगेगा, डी डेक्स बाई डी लगेगा। डी डेक्स आपके यहाँ पे क्या इफेक्टिव कवर है। अब यहाँ से जो डी डेक्स बाई डी की वैल्यू आएगी, FY की जो वैल्यू होगी और जो हमारा सेक्शन है जैसे सर्कुलर, रेक्टेंगुलर, स्क्वायर, उसके बेस पर हम रिफर करेंगे रिफर चार्ट ऑफ SP16, और इसको हम रीड आउट करने के बाद हम वैल्यू निकालेंगे वहाँ से ग्राफ से P by FCK की। ये आपका स्मॉल p है जो कि परसेंटेज ऑफ स्टील को डिनोट करता है, FCK आपका करेक्टरिस्टिक स्ट्रेंथ है। यहाँ से परसेंटेज ऑफ स्टील आप निकालेंगे, क्या करेंगे, यहाँ से जो आपकी वैल्यू आएगी, मान लीजिए x आपकी वैल्यू आई है, वो जो आपका डिवाइड कर रहा है ये यहाँ के इंटू करेगा इसमें, और वहाँ से परसेंटेज ऑफ स्टील आपको मिल जाएगा। फिर आपको यहाँ से निकालना area of steel. Area of steel के लिए आपको क्या चाहिए, AST जो आपको परसेंटेज ऑफ स्टील दिया उसी में आप 100 का डिवाइड करेंगे इंटू एरिया इंटू इंक्लूड करेंगे तो आपका एरिया ऑफ स्टील मिल जाएगा। एज्यूम डायमीटर आप वहां से करेंगे और उस डायमीटर को एज्यूम करके नंबर ऑफ बार निकालेंगे। नंबर ऑफ बार निकालने के लिए आपको टोटल एरिया में से एक बार के एरिया को डिवाइड करना है।
यहाँ से नंबर ऑफ बार जो निकलेगा आपको वहाँ से 7.9, 8.9 इस टाइप का वैल्यू आएगा। आप उसको अप्रॉक्सीमेट वैल्यू लेंगे। अप्रॉक्सीमेट लेने के बाद आपका एरिया ऑफ स्टील बढ़ जाएगा, तो उस एरिया ऑफ स्टील को आपको फिर से कैलकुलेट करना है जो कि आप एक्चुअल में प्रोवाइड कर रहे हैं। तो वो एरिया ऑफ स्टील आप कैसे निकालेंगे, नंबर ऑफ बार जो आप प्रोवाइड करेंगे इंटू आपका एक बार का एरिया, ठीक है। अब यहाँ से इस एरिया ऑफ स्टील के बेस से आपको परसेंटेज ऑफ स्टील फिर से निकालना है, AST by BD into 100। अब आपका रेशियो निकालना है P by FCK की। P आपका क्या है, परसेंटेज ऑफ स्टील, FCK आपको पता है। इसकी जो वैल्यू आएगी वहाँ से हम क्या करेंगे, MUX1 और MUY1 की वैल्यू हम क्या करेंगे, चार्ट SP16 से हम निकाल सकेंगे। तो अगला आपका स्टेप है डिटरमाइन MUX1 and MUY1। तो MUX1 आप कैसे निकालेंगे, refer chart of SP16, PU by FCK into B into D की वैल्यू चाहिए जो कि आपको पहले से पता है, D dash by D की वैल्यू चाहिए जो आपको पहले से पता है, FU चाहिए आपको, P by FCK की वैल्यू चाहिए। इस वैल्यू को आप रीड करने के बाद आप जो भी रिफर चार्ट होगा वहाँ से आप क्या करेंगे, MUX by FCK BD की वैल्यू निकाल लेंगे जो कि आपका MUX1 की ही वैल्यू होगी, और उसको आप पुट करेंगे MUX1 यहाँ पे जो वैल्यू आएगा इसको ये जो डिवाइड कर रहा है इस पूरी वैल्यू को इसके वैल्यू से इंटू करेंगे तो MUX1 की वैल्यू आ जाएगी। अब आपको वैल्यू चाहिए MUY1 का। MUY1 आपके लिए क्या है, फिर से आपको D dash by B की वैल्यू चाहिए और उसकी वैल्यू आपको निकालना है। फिर FY चाहिए, फिर आपको PU by FCK into B into D चाहिए। तो B बस यहाँ पे चेंज होगा, बाकी जो डाटा आपका जो पहले के लिए था वही आपका सेकंड के लिए ही रहेगा। फिर इसके बेस पे आपको क्या करना है, चार्ट को रिफर करना है और वहाँ से फिर आप निकालेंगे MUY1 बटे में FCK BD square into D। यहाँ पे आपका B square हो जाएगा, बस आपको यही ध्यान रखना है, ठीक है। सारी चीज़ें बस आपका जहाँ D square पहले था वहाँ आपको B square लेना है। इसकी कुछ वैल्यू जो आप चार्ट से निकालेंगे। फिर इसकी वैल्यू आप बनाने के लिए MUY1 की वैल्यू बनाने के लिए जो वैल्यू निकलेगा उसमें आप FCK into B square into D की इंटू करने से इसकी वैल्यू मिल जाएगी। अब आपको चाहिए combine axial load. PUZ निकालेंगे, 45% आपका FCK की 0.45 into FCK into area of concrete plus 75% आपका FY की, यानी 0.75 into FY into ASC यानी एरिया ऑफ स्टील। अब आपका इन दोनों का रेशियो लेना है जो कि PU आपको क्वेश्चन में गिवन रहेगा वो, और PUZ आपने जो निकाला वो, इन दोनों का रेशियो से जो वैल्यू आएगा उस वैल्यू को आपको यहाँ पे चेक करना है। अगर वो 0.2 है तो आपको डायरेक्ट 1 लेना है, अगर आपका 0.8 है तो आपको उसको फिर कितना लेना है, 2 लेना है, ठीक है, 2 लेना है। The value of alpha n vary linear from 1 to 2। अगर इससे कम या ज़्यादा अगर वैल्यू आ रहा है तो आपको इंटरपोलेट करना पड़ेगा। हम आपको न्यूमेरिकल कराते समय आपको इस चीज़ को दिखाएंगे।
अब हम क्या करेंगे, सब निकालने के बाद check for safety under biaxial loading check करेंगे, मतलब MUX by MUX1 इसकी पावर में अल्फा n plus MUY by में MUY1 इसकी पावर में अल्फा n। ये आपका इसकी जो वैल्यू आएगी, जो रेशियो की इसकी जो वैल्यू आएगी वो 1 से छोटा होना चाहिए या फिर 1 के बराबर हो सकता है, तब हम कहेंगे सेक्शन is okay, यानी सेक्शन सेटिस्फाई है। अगर ऐसा नहीं होता है तो when it is not satisfy redesign section. हमेशा MUX से बड़ी वैल्यू होगी MUX1 की, MUY से बड़ी वैल्यू होगी MUY1 की। अगर ये बड़ी नहीं होती है तो आप वहीं से समझ जाइए कि ये हमारा रीडिज़ाइन की तरफ क्वेश्चन जा रहा है। अब आपको ज़रूरत पड़ेगा लेटरल टाइज का, तो लेटरल टाइज में आपको डायमीटर और स्पेसिंग निकालना है। डायमीटर आप कैसे निकालेंगे, 1/4 टाइम्स ऑफ जितना डायमीटर ऑफ मेन बार में प्रोवाइड करेंगे उसको, या फिर 6 mm, इन दोनों में जो बड़ी वैल्यू होगी वो आप ले सकते हैं। अब आपका क्या स्पेसिंग, स्पेसिंग में आपका आएगा लिस्ट लेटरल डायमेंशन या फिर 16 time of diameter of main या फिर 48 times of diameter of tie bar. अब हम बात करते हैं सेकेंड मेथड का, जो हमने आपको अभी स्किप किया हुआ था। देखिए 4 स्टेप तक तो आपका सब सेम रहेगा, बस बीच के कुछ स्टेप आपको चेंज करने हैं। सबसे पहले आप इक्विवेलेंट मोमेंट नहीं निकालेंगे, डायरेक्ट आप अडॉप्ट करेंगे percentage of reinforcement in the cross section as, ठीक है। तो आपने P assume कर लिया, स्मॉल p 1%, तो यहाँ से आप एरिया ऑफ स्टील निकाल लेंगे, इसकी जो वैल्यू आएगी वहाँ से आप नंबर ऑफ बार निकालेंगे। फिर आप क्या करेंगे, P by FCK की वैल्यू निकालेंगे इस परसेंटेज के बेस से, ठीक है। और D डेक्स बाई D की वैल्यू आपको मिल जाएगी, वहाँ से आप निकालेंगे PU by FCK into B into D, इसकी वैल्यू निकाल के PU के रिस्पेक्ट में आप रिफर करेंगे chart of FC 16। SP 16 chart आप रिफर करने के बाद आपको लेना है MUX1 by FCK into B into D square की वैल्यू फाइंड करेंगे, वहाँ से आप MUX1 की वैल्यू निकालेंगे, ठीक है। फिर MUY1 by FCK into B into D square, same processor आपको इसके लिए अपनाना है। फिर MUY1 की वैल्यू निकालेंगे, फिर आप अगले स्टेप में PUZ की वैल्यू निकालेंगे, PU by PUZ निकालेंगे। इसकी वैल्यू निकालने के बाद आप अल्फा n की वैल्यू निकालेंगे, जो कि IS code 456 2000 page number 71 या फिर क्लॉज 39.6 में आपको दिया हुआ है। यहाँ से जितने प्रोसेस है आपको अब सेम करने हैं और उसका लेटरल टाइज आप प्रोवाइड कर देंगे, आपका ये क्वेश्चंस कंप्लीट हो जाएगा। तो ये वीडियो में टोटल इतने कॉन्सेप्ट थे। ये कॉन्सेप्ट अपने आप में 100% कंप्लीट नहीं है, कुछ डाउट आपको न्यूमेरिकल क्वेश्चन सॉल्व करते समय क्लियर होंगे। तो ये वीडियो आपको थोड़ी सी भी हेल्प की हो तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।